हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ये क्वेश्चन है समाश्रयण का, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ वैल्यूज़ दी हुई हैं और बाकी के आधार पे जो इसका फार्मूला होगा वहाँ पे इन वैल्यू को पुट करके आपको राइट आंसर बताना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब इसको सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन आपके सामने है और जो भी वैल्यूज़ दी हुई हैं इन वैल्यूज़ के आधार पे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आप ध्यान से देखिएगा। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आते हैं तो अगर आप एक बार इसके फार्मूले को याद कर लेंगे, क्वेश्चन को समझ लेंगे तो काफ़ी आसान हो जाएगा एग्ज़ाम में आपको इस क्वेश्चन को सही करना, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को पता होना चाहिए कि इसका फार्मूला क्या होगा, ठीक है। तो इसका फार्मूला, और यहाँ पे आपसे पूछ क्या रहा है क्वेश्चन, मैंने आपको जो पहले दिखाया वहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि x पर, ठीक है, y का, x पर y का यहाँ पे आपसे समाश्रयण पूछ रहा है, ठीक है। और x पर y का मतलब आपसे पूछ रहा है स्पेशली y का, ठीक। तो x पे y का जो समाश्रयण रेखा का फार्मूला होगा, इस फार्मूले को आपको ध्यान देना। ये होता है y minus y bar equal to R, यहाँ पे sigma y upon sigma x और एक ब्रैकेट में x माइनस x बार। ये फार्मूला, इसको भी आप ब्रैकेट में कर सकते हैं, ये फार्मूला जो है आपको याद होना चाहिए। और अगर आपसे पूछ रहा है x पे y का, मीन्स अगर y का आपसे पूछ रहा है तो y के लिए आपको इस फार्मूले का यूज करना है, ठीक है। अगर आपसे सपोज दैट x का पूछता है तो x का फार्मूला बस बिल्कुल इसी तरीके का होगा, जहाँ जहाँ पे आपने y रखा हुआ है वहाँ वहाँ पे x कर देंगे, ठीक है। तो अगर आपसे x का पूछता है तो इसी फार्मूले में जहाँ पे जैसे यहाँ पे y है तो ये फार्मूला हो जाएगा x माइनस एक्स बार, ठीक है। ये चीज़ सेम रहेगी। ये जो sigma y upon sigma x है ये वैल्यू चेंज होकर के sigma x upon sigma y हो जाएगी और यहाँ पे y माइनस वाई बार। ये फार्मूला आप लगाएंगे जब आपसे x के लिए पूछेगा, और अगर आपसे y का समाश्रयण पूछ रहा है तो उसके लिए आपको इस फार्मूले का यूज करना है, ठीक है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोगों को दिया क्या है, हम लोगों के पास x इक्वल टू थर्टी है, x bar equal to thirty, y bar equal to one forty, एक सौ चालीस, ठीक। और क्या दिया है, under root x y equal to zero point six और सिग्मा x की वैल्यू दिया हुआ है टेन।
इतनी वैल्यू आपके पास दी हुई है। अब सारी वैल्यू को हम लोग फार्मूले में जब पुट करेंगे, ठीक है, सारी वैल्यू को फार्मूले में पुट करेंगे और बड़े ही आसानी से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपके पास y की वैल्यू नहीं दिया हुआ है और स्पेशली आपसे y ही पूछ रहा है, ठीक है। इतनी वैल्यू आप नोट कर लीजिए कॉपी में और आगे से हम लोग डायरेक्ट फार्मूले में ये सारी वैल्यू पुट करके इसको सॉल्व करेंगे। तो फार्मूला कहता है y minus Y bar, Y bar की वैल्यू क्या दी हुई है 140, 140 आपने लिख लिया। जो यहाँ पे r था, मीन्स इस फार्मूले में देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये चीज़ सेम होती है, ठीक है। तो अभी देखिए हम लोग इसका यूज करते हैं क्योंकि ये हमको कितना दिया हुआ है 0.6, तो इतना हो गया। अब यहाँ पे रखेंगे 0.6, ठीक है। सिग्मा वाई कितना दिया हुआ है, सिग्मा वाई, सिग्मा वाई आपका दिया हुआ है 50, ठीक है। और सिग्मा एक्स कितना दिया हुआ है, सिग्मा एक्स आपका दिया हुआ है 10। इसी प्रकार से x माइनस एक्स बार की वैल्यू क्या है 30। ये सारे वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिए गए हैं। अब इसको आप y माइनस वन फोर्टी रहने दीजिए और ये जो आपका हो जाएगा जब इसको सॉल्व करेंगे तो ओवरऑल आपका यहाँ पे बचेगा 3, ठीक है। कैसे 3 बचेगा, इसको अगर आप कट करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो ये हो जाएगा 5 और 5 इंटू ज़ीरो पॉइंट सिक्स ये हो जाएगा 3 और ये ब्रैकेट में x माइनस थर्टी और इसको सॉल्व करेंगे y minus one forty equal to three x minus ninety, ठीक है। अगले पेज में चलिए इसको और अच्छे से देखते हैं, मतलब इसमें आगे क्या होगा। तो आगे जब हम लोग इसको व्यवस्थित करेंगे, यहाँ तक तो हो चुका होगा, यहाँ तक चीज़ें आपके समझ में भी आ गई होंगी। और आगे जब हम लोग इसको व्यवस्थित करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा y इक्वल टू, चलिए आगे पेज में हम लोग देखते हैं, यहाँ पे हो जाएगा y equal to, y equal to three x, three x minus ninety plus one forty, क्योंकि ये 140 उधर माइनस में था जब ये लेफ्ट हैंड साइड में था, और राइट हैंड साइड में आएगा तो ये प्लस में हो जाएगा। फिर से क्या हो जाएगा, y equal to three x, ठीक है, प्लस fifty. अभी इसको क्या लिख सकते हैं, y equal to fifty plus three x. ये आपका फाइनल आंसर हो गया। तो जब आप क्वेश्चन में देखेंगे तो जो चार ऑप्शन आपके सामने थे, ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने कौन-कौन से थे, तो आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन थे। ऑप्शन ए था जहाँ पे आपको दिया हुआ था y equal to fifty plus three x, ठीक है। इसी प्रकार से बी वाले में क्या था, y equal to one hundred ten plus zero point six x, ठीक है। इसी प्रकार से सी वाले में क्या था, y equal to one forty plus three x. और डी वाला ऑप्शन क्या था, डी वाला था y equal to one forty minus three x. तो अभी अभी हम लोगों ने जो क्वेश्चन सॉल्व किया उसके अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो है फिफ्टी प्लस थ्री एक्स, ठीक है। तो यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट है। उम्मीद है कि अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछता है एग्जाम में तो आप उसे ज़रूर कर ले जाएंगे, और अक्सर ऐसे प्रकार का एक क्वेश्चन पूछता ही रहता है, ठीक है। तो फार्मूला यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है। अगर आपसे x के लिए पूछ रहा है, ठीक है, अगर आपसे x के लिए पूछ रहा है तो फिर कौन से फार्मूले का यूज करेंगे, x minus x bar equal to r sigma x upon sigma y और यहाँ पे y माइनस वाई बार, ठीक है। इस फार्मूले से आप x के लिए निकाल सकते हैं, और y के लिए निकालने के लिए अभी हम लोगों ने पहले ही देखा, वहाँ पे क्या हो जाएगा, इसकी जगह हो जाएगा y minus y bar equal to r into sigma y upon sigma x और ब्रैकेट में x माइनस एक्स बार। तो इस फार्मूले की सहायता से आप y के लिए ज्ञात कर लेंगे अगर आपसे y का पूछ रहा है तो, और x के लिए पूछ रहा है मीन्स x का समाश्रयण आपसे पूछ रहा है तो उसके लिए इस फार्मूले का यूज करेंगे। इसकी वैल्यू दी होती है, अक्सर इस तरीके के क्वेश्चन में आपको मैक्सिमम वैल्यू दी हुई होती है और किसी एक वैल्यू को आपसे पूछेगा तो वहाँ पे जो भी वैल्यू दी हुई है फार्मूले में रखेंगे और सॉल्व कर लेंगे तो बड़े ही आसानी से इस तरीके के क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और इस तरीके का क्वेश्चन अगर एग्ज़ाम में आएगा तो आप उसे ज़रूर सॉल्व कर ले जाएंगे। यहाँ पे आपको फार्मूले बस केवल याद रखने हैं, बाकी फिर बहुत काम आसान हो जाएगा आपका। जो वैल्यू दी रहेगी उसको पुट करके क्वेश्चन के आंसर को आप देख सकेंगे। तो ये छोटी सी वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होती है। उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगती है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल को आपने अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।